Hello all and welcome back again in past year question series. तो हम लोग देख रहे थे पास्ट ईयर क्वेश्चन अपने इस 10 पीएम क्लास पे। लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा था 2019 का पेपर और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 2018 का पेपर। इस 2018 में हम लोग पहले बात करेंगे पेपर नंबर 1 पे और एज यूजुअल जैसे हम लोग करते हैं डिस्कशन वैसे ही करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सेक्शन ए में आज की क्लास में और फिर इसी तरीके से कल बात करेंगे हम लोग सेक्शन बी और फिर हम लोग Paper2 section A section B बात करेंगे। फटाफट देख लेते हैं क्या कुछ क्वेश्चन था। ओवरऑल अगर एक पेपर पे कमेंट किया जाए तो paper was not as much tough जैसा कि, अ, 2019 का पेपर था, उससे रिलेटिवली इजी पेपर था। क्वेश्चन जनरली स्ट्रेट फॉरवर्ड ही थे। क्वेश्चन देखेंगे और स्ट्रक्चरिंग देखेंगे उसमें क्या कुछ है और क्या हम लोग कौन-कौन सी थ्योरीज कनेक्ट कर सकते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, landscape is a function of structure, process and stage. अब देखिए ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि मुझे लगता है कि हर एक स्टूडेंट बहुत ही ईजिली पढ़ा होगा। This is the statement given by Davis. Davis ने एक स्टेटमेंट ये दिया हुआ था और ये कहीं ना कहीं जो थ्योरी है वो लैंडस्केप डेवलपमेंट की ही है। ये आप लोग समझ गए होंगे, इसे आप लोगों ने फटाफट डेसिफर कर लिया होगा। स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए क्वेश्चन का, तो स्ट्रक्चर के लिए सिंपल, सबसे पहले आप लैंडस्केप के बारे में बता देंगे इंट्रोडक्शन में कि लैंडस्केप क्या होती है या फिर कैसे ये बनती है। यहाँ पर जब आप ध्यान देंगे तो तीन बातों का आपको ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पर भी तीन बातें बोली गई हैं। सबसे पहले आप बताएंगे कि लैंडफॉर्म ये बनता क्या है या कितने टाइप का होता है, और यहाँ पर टाइप में आपको दो चीज़ें बतानी है। एक बताना है टेरेस्ट्रियल होता है और साथ ही साथ में आपको बताना है कि मरीन भी होता है, मतलब ये ओशियन बॉटम पर भी पाए जाते हैं। दूसरी चीज़ आपको बतानी है कि क्या-क्या फोर्सेज रिस्पॉन्सिबल हैं इस लैंडफॉर्म के डेवलपमेंट के लिए, जैसे endogenetic forces and exogenetic forces. तो ये एंडो और एक्सो ये दोनों फोर्सेस के बारे में बताना है। और तीसरी चीज़ आपको बताना है कि ये जो लैंडस्केप होती है this develop with time, तो ये टाइम के साथ में डेवलप होती है, यानी कि इसको डेवलप होने में टाइम लगेगा। इसमें फेजेस या फिर आप बोल सकते हैं कि स्टेजेस ये बनेंगे। तो ये चीज़ हो गई। अब देखिए क्वेश्चन को अगर आप बहुत जल्दी जल्दी में पढ़ेंगे तो फिर आप, अ, डेविसियन थ्योरी लिखना शुरू कर देंगे, लेकिन एक्चुअल में क्वेश्चन ये नहीं है। क्वेश्चन है क्रिटिक the statement, यानी कि डेविसियन थ्योरी की क्रिटिसिज्म के बारे में आपको लिखना है। तो क्रिटिसाइज बेसिकली करना है आपको डेविसियन थ्योरी के बारे में। तो शुरुआत में आपने लैंडस्केप बता दिया, ये हो गया आपका जो इंट्रोडक्टरी पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट आप बता देंगे डेविसियन थ्योरी के बारे में, और ये डेविसियन थ्योरी को आपको एक्सप्लेन नहीं करना है, केवल और केवल आपको फ्लो चार्ट बनाना है। अब इस फ्लो चार्ट में देखिए आप दो फ्लो चार्ट बनाएंगे। एक फ्लो चार्ट आप बनाएंगे जहां पर यह दिखाएंगे कि डेविसियन थ्योरी किस किस थ्योरीज पर बेस्ड थी, क्योंकि आगे उन्हीं को क्रिटिसाइज करना है। तो आप बता देंगे कि डार्विन की थ्योरी से इन्फ्लुएंस था, पॉवेल की बेस थ्योरी से ये इन्फ्लुएंस थे, और साथ ही साथ में ये किसके थ्योरी के अब आ जाएंगे? एक तो डार्विन ने आपने बता दिया एवोल्यूशन बेसिस पे, दूसरा पॉवेल की बेस थ्योरी हो गई, और थर्ड थ्योरी एक और आ जाती है, and this theory is basically related with Hutton की यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म। तो हटन्स थ्योरी है बेसिकली तीन थ्योरी के बारे में आप दिखा देंगे, this is evolution, this is base level and this is uniformitarianism. दूसरा आप बना देंगे फ्लो चार्ट या फिर कह लीजिए एक तरीके से ग्राफ की जो भी वो, अ, स्ट्रक्चर था ना इस तरीके से अलग-अलग स्टेज के फॉर्मेट में कि यहाँ पर अपलिफ्टमेंट हो रही है, then उसके बाद से इरोजन स्टार्ट हो रहा है और then ultimately पेनीप्लेन का डेवलपमेंट हो जा रहा है। तो आप इन दोनों के बारे में आप डिस्कस करेंगे। थर्ड पैराग्राफ में आप बता देंगे कि this theory has several drawbacks which can be criticised in following terms, और अल्टीमेटली आप जो क्रिटिसिज्म है उस क्रिटिसिज्म के बारे में लिख देंगे। और फाइनल कंक्लूजन तौर पे, कंक्लूजन के रिमार्क पर आप यहाँ पर पेंक की थ्योरी को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं कि this is the theory of Penck which was actually the improvement over Davisian theory. Clear? Simple question है, ज़्यादा कुछ खास यहाँ पर लिखने को नहीं है एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। सेकेंड क्वेश्चन है कि role of evaporation in the hydrologic cycle. देखिए अगेन ये भी काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। यहाँ पर भी आप इंट्रोडक्शन में सिंपल और सिंपल हाइड्रोलॉजिक साइकिल के बारे में बताएंगे। तो this is hydrologic cycle बता देंगे कि आखिर में किस तरीके से वाटर का बैलेंस होता है, वाटर ऊपर जाता है, वाटर फिर अल्टीमेटली ग्राउंड पे आता है। साथ ही साथ में आप इसका जो, अ, एक तरीके से फिगर है, जो डायग्राम है वो बना देंगे और फिर अल्टीमेटली यहाँ पर दिखा देंगे कि what are the parameters, जैसे कि एक होती है जिसमें इवेपोरेशन, दूसरी होती है जो कंडेंसेशन होती है एंड, uh, इस तरीके से जो वाटर रिसीडिंग वगैरह होती है उन सब के बारे में आप बता देंगे और अल्टीमेटली फोकस कर लेंगे आप इवेपोरेशन पे। ये इवेपोरेशन अलग-अलग चीज़ों में आप दिखाएंगे, जैसे कि ओशियन से जो इवेपोरेशन हो रही है, ग्राउंड वाटर की जो इवेपोरेशन हो रही है, एनिमल्स से या ह्यूमंस से जो है इवेपोरेशन हो रही है और जो प्लांट से इवेपोरेशन हो रही है, इन सब के बारे में आप बेसिकली एक एक टर्म जो है वो बता देंगे। क्लियर? स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है, रोल बता देंगे, काम खत्म हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें ये बोल सकते हैं कि बेस्ड ऑन द इवेपोरेशन या फिर potential evaporation geographers have developed their model, just like Thornthwaite, Thornthwaite model, जिन्होंने इस इवेपोरेशन के बेसिस पर क्लाइमेटिक डिवीजन किया हुआ है। तो ये भी आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं because this is also related with this evaporation technique. Clear हो गया क्या चीज़ है। इसके अलावा रोल में और कुछ लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, जैसे न्यूट्रिएंट बैलेंस हो गया या फिर एटमॉस्फेरिक फिनोमिना में जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सब के बारे में भी आप बता सकते हैं कि this is the, this is the way, this is the तरीका जिसके बेसिस पे आप इनको क्लासीफाई कर सकते हैं। क्लियर?
नेक्स्ट क्वेश्चन आती है हमारी, describe the causes and consequence of sea level change. अब देखिए ये है इन्वायरमेंट geography का क्वेश्चन, और इन्वायरमेंट से थोड़ी सी geography अलग करके लिखेंगे। इसको कैसे लिखेंगे अगेन देखते हैं स्ट्रक्चर। इंट्रोडक्शन में आप सिंपल के सिंपल क्लाइमेट चेंज को बताएंगे कि क्लाइमेट चेंज क्या होता है, ठीक है। या फिर दूसरा इंट्रोडक्शन, इसके अलावा as part of the alternative what you can write significance of, significance of sea level rise या सी लेवल चेंज, कि सी लेवल चेंज होने के कारण से क्या-क्या हो रहा है। Keep in mind that you have to integrate loss and damage clause, ठीक है, लॉस एंड डैमेज क्लॉज जो कि C O P twenty one Paris climate deal का एक पार्ट था, उसको आपको इंटीग्रेट करना ही करना है। This is very important. Body में आप आ जाएंगे, बॉडी में आप बताएंगे कि आखिर में इसके कॉजेस क्या हैं, कि सी लेवल राइज के क्या कॉजेस हैं। सारे पॉइंट आप बता देंगे, इसमें कुछ पॉइंट डिस्कस करने का है नहीं, ऑलरेडी आप लोग जानते हैं कि सी लेवल राइज होने के लिए ग्लोबल वार्मिंग की ज़रूरत है, और उस ग्लोबल वार्मिंग के कारण से ऑलरेडी आप लोग फ्लो चार्ट पूरा बना लेंगे, ईजिली ड्रॉ कर सकते हैं। So that is the thing. इसके अलावा आप इसके कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में बता दीजिए कि आखिर में फ्यूचर क्या हो सकता है, और इस कॉन्सिक्वेंस में मैं कहूँगा कि आप एक केस स्टडी भी लिख सकते हैं, और ये case study loss and damage बताइए आप, लॉस एंड डैमेज। कई सारे आइलैंड जो है जैसे मालदीव्स हो गया या मेडागास्कर हो गया या फिर, अ, मॉरिशस हो गया, ये सारे, अ, जो आइलैंड्स हैं, स्मॉल आइलैंड नेशंस हैं, ये लोग अब खतरे की घंटी बज चुकी है, ये सबमर्जेंस इनका हो सकता है। सो ये केस स्टडी आप दिखा सकते हैं as part of the consequence of sea level change. Clear? So simple question, ज़्यादा कुछ खास यहाँ पर लिखने को अगेन नहीं है। यहाँ पर जो geography होगी उस geography में आप सिंपल के सिंपल जितने भी फिजिकल लॉज हैं केवल उस फिजिकल लॉज को ही केवल आप दिखा सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर ज़बरदस्ती geography लिखना भी अच्छा नहीं होता है। सो स्ट्रेट फॉरवर्ड, ज़्यादा कुछ खास क्वेश्चन है नहीं, 10 नंबर का क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा कुछ 150 वर्ड में लिखना है, तो सिंपली आप इन सब चीज़ों को भी अगर इंटीग्रेट करेंगे so you can easily write this question in an effective way. आगे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है distinguish between intrazonal and azonal soils, described in brief the characteristic and importance of azonal soil. Simple question again, introduction देखिए काफ़ी रट्टा मारने वाला क्वेश्चन है, इसलिए कंटेंट आप याद करके जाइएगा। कई लोग इस तरीके के क्वेश्चन को स्किप कर देते हैं, नहीं पढ़ के जाते हैं, तो उनके लिए हार्मफुल हो सकता है, इसलिए सारी चीज़ों को रट्टा मार के जाइए, जितने क्लासिफिकेशन, जितने मैकेनिकल चीज़ें हो सारी। इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे, इंट्रोडक्शन में आप सॉइल बिल्डिंग प्रोसेसेस के बारे में बताएंगे, तो सॉइल बिल्डिंग प्रोसेस के बारे में आप बता देंगे, and based on this process there are several type of several सेवरल टाइप ऑफ सॉइल्स, और इस सॉइल में आप बता दीजिए कि there are basically three type mainly, one is the zonal type, second is the azonal type and third is the intrazonal type. Intrazonal. इसके अलावा देखिए एक और है जो यूएस क्लासिफिकेशन है, बट हमें वो लिखने की ज़रूरत नहीं है because the question is not asking, ज़बरदस्ती लिखने का कोई मतलब नहीं होता है। फिर आप इसके बाद जोनल का एक सिंपल छोटा सा फ्लो चार्ट बना दीजिए कि किस तरीके से होते हैं, क्या होता है, जोनिंग क्या होती है, और इसका जो एक सॉइल प्रोफाइल है ए बी सी डी वाला वो आप बना दीजिए। काम खत्म हो गया। अब आप आ जाइए मेन मुद्दे पर। इसी तरीके से जोनल के साथ ए जोनल का भी अगर आप फ्लो चार्ट बनाना चाहें बना सकते हैं, इंट्रा जोनल का भी अगर आप बनाना चाहें बना सकते हैं। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। अब आ जाइए मेन मुद्दे पर। अब देखिए ये ध्यान में रखना है, जितना ये सब लिखे हैं आप 50 टू 60 वर्ड, उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। अब आ जाइए मेन मुद्दे पे, कैरेक्टरिस्टिक्स, हेडिंग डालिए characteristics of a zonal soil, और इसके कैरेक्टरिस्टिक को आप बताना शुरू कर दीजिए। जो जो यहाँ पर आपने क्लासिफिकेशन किया है, इसका सब टाइप बताया है, उनकी कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पर आप बताते जाइए। फिर आप इंपॉर्टेंस के बारे में बता दीजिए कि क्या इंपॉर्टेंस है इनकी। अगेन देखिए काफ़ी मैकेनिकल और काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, किसी भी बुक को अगर आप रेफर करेंगे तो उसका आंसर आपको मिल जाएगा। सो ये चीज़ है जो आप कर सकते हैं खुद से, that is the thing. Mechanical चीज़ है, रट्टा मारने वाली चीज़ है, कुछ भी इसमें समझने वाली ऐसा सच नहीं है। बाकी जो समझने का है लीचिंग, पॉडजोलाइजेशन, पॉड, पीडोकल्स, पीडाल्फर्स, ये सब आप ऑलरेडी समझ चुके हैं। बाकी इसकी क्लासिफिकेशन क्या है, किस तरीके से की गई है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या इंपॉर्टेंस है, ये सब आपको याद ही करना होगा। सो आगे अगर देखें, नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आती है फर्स्ट क्वेश्चन की, explain the nature and anthropogenic causes and mitigation measures of frequent flooding in Mumbai. अब देखिए क्वेश्चन है, अगर आप gs में देखेंगे तो ये डिजास्टर मैनेजमेंट का क्वेश्चन है, और अगर geography में देखेंगे तो this is physiology का क्वेश्चन या फिजियोग्राफी का क्वेश्चन। यहाँ पर आपको जब भी इस तरीके के क्वेश्चन को एक्सप्लेन करना होगा, सबसे पहले जब आप इंट्रोडक्शन लिखेंगे तो इस इंट्रोडक्शन में आप इंडिया की फिजियोग्राफी के बारे में बात करेंगे। So this is the physiography of India, ठीक है। यहाँ पर आप दिखा देंगे कि आखिर में क्या फिजियोग्राफी है, जैसे Himalayan belt, great plains, Deccan, ठीक है, पेनिनसुलर इंडिया, ये आप बताएंगे। लेकिन साथ ही साथ में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आप फोकस करेंगे on Western Ghat, this is Western Ghat, या फिर दूसरे लैंग्वेज में बात करें तो सह्याद्रीज के बारे में आपको बात करना होगा, सह्याद्रीज, क्योंकि सह्याद्रीज ही मुंबई में बेसिकली लाई करती हैं, नॉर्थ सह्याद्रीज है वहाँ पे। अब आप आ जाएंगे इसके बॉडी में। बॉडी पार्ट में आप सिंपली लिख देंगे कि आखिर में फ्लडिंग के रीजंस क्या-क्या होते हैं, तो रीजंस फॉर फ्लडिंग, और ये बनाएंगे आप फ्लो चार्ट में। तो this is the flow chart. कई लोग फ्लो चार्ट से कंफ्यूज हो रहे हैं कि फ्लो चार्ट क्या होती है। फ्लो चार्ट का मतलब कुछ नहीं, एक सिंपल ऐसी एक ग्राफ टाइप का या आप डायग्राम बोल सकते हैं, कि फ्लडिंग एंड then ultimately इसको इस इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं और इस पर एक एक पॉइंट लिख सकते हैं कि ड्रेनेज के प्रॉब्लम के कारण से या फिर वाटर के ओवर यूज़ के कारण से, ठीक है, या फिर हैवी क्लाउड बर्स्ट हो जाने के कारण से, ठीक है, या फिर आप और पॉइंट अगर लिखना चाहें तो क्लाइमेटिक डिस्टर्बेंस के कारण से, ठीक है। तो इस तरीके से जो फिगर आप बनाया जाता है या फिर जो भी इस तरीके के डायग्राम को बोलेंगे आप, यही होती है फ्लो चार्ट। तो एक रीज़न ऑफ फ्लडिंग यहाँ पर आप दिखा देंगे। ऑब्वियसली फिजियोलॉजी भी एक तरीके का रीज़न ही है, ठीक है। सो यहाँ पर अगर जब आप ये लिख लेंगे, अब आप आ जाएंगे अपने मेन मुद्दे पे कि आखिर में कॉजेस क्या-क्या हैं मुंबई फ्लडिंग के लिए। तो मुंबई को स्पेशल फोकस जब आप करेंगे तो आप कहेंगे there are basically two reasons, one is the natural reasons और सेकेंड is anthropogenic reasons, ठीक है। नेचुरल रीजन में आप जितने भी फिजिकल बैरियर्स और जितनी भी चीज़ें हैं, flooding and this climate change, sea level rise and cloud burst, जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सब के बारे में आप यहाँ पर लिख लेंगे। एंथ्रोपोजेनिक में वही urbanisation, drainage problem, human problem and जो भी चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर लिख लेंगे। ऑलरेडी आप लोग ये जानते हैं, कंटेंट बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी आप जान रहे हैं। जब आप रीज़न जानते हैं तो सबका साथ ही साथ में एक सोल्यूशन भी आप बता सकते हैं, क्या किया जा सकता है, कैसे हमें करना चाहिए, watershed management and all that, ये सब चीज़ें आप यहाँ पर बता सकते हैं as part of the mitigation technique. तो यहाँ पर जो सोल्यूशन आपने बताया वही एक तरीके से मिटिगेशन हो गया। सो यहाँ पर देखिए एक आप इस तरीके का टेबल भी बना सकते हैं जहाँ पर एक साइड में आप नेचुरल, दूसरे साइड में आप एंथ्रोपोजेनिक दिखा दीजिए, एक साइड में प्रॉब्लम दिखाइए, साथ ही साथ में उसका सोल्यूशन, एक साइड में प्रॉब्लम, उसी के साथ ही साथ में इसका सोल्यूशन। सो इस तरीके से करेंगे, अल्टीमेटली आपका आंसर भी कंप्लीट हो जाएगा, वर्ड लिमिट में भी होगा और मोर इफेक्टिव आंसर रहेगा ये। सो इस तरीके से देखिए टेबुलर फॉर्मेट वगैरह जब हो जाती है तो एक तो ये थोड़ा सा अलग दिखता है, काफ़ी अट्रैक्टिव भी दिखता है और आंसर जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड मिल जाता है, एक झलक में आंसर मिल जाता है। तो ये काफ़ी आपके लिए बेनिफिशियल टेक्निक हो सकती है आंसर राइटिंग की। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू ए। अगेन देखिए एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, कोबर की जियोसिंक्लिनल थ्योरी के बारे में पूछा गया है कि माउंटेन बिल्डिंग को किस तरीके से ये एक्सप्लेन करती है। आपको इंट्रोडक्शन में सबसे पहले बताना होगा कि जियोसिंक्लाइन होता क्या है, तो जियोसिंक्लाइन के बारे में आप बता देंगे। फिर आप बता देंगे बॉडी में, बॉडी को जब स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट करने से पहले आपको दिखाना होगा एक फ्लो चार्ट, और इस फ्लो चार्ट में आप बता देंगे जियोसिंक्लाइन की कौन-कौन सी थ्योरीज हैं। So basically there are four theories, geosyncline की फोर थ्योरीज हैं। चारों थ्योरी के बारे में आपको बता देना है, जैसे डेली की थ्योरी हो गई, जॉली की थ्योरी, जितनी भी थ्योरीज हैं उन थ्योरीज के बारे में आप बता देंगे। और लास्टली आप बता देंगे there is again a theory of Kober theory. अब उसके बाद से कोबर, आर्थर होम्स, मतलब जितनी भी थ्योरीज हैं नाम आपने लिख दिया। अब आ जाइए मेन मुद्दे पर, कोबर की थ्योरी के क्या मतलब है। तो कोबर की थ्योरी आप सबसे पहले एक्सप्लेन कर दीजिए कि आखिर में इसका मुद्दा क्या है। अब आप इसको रिलेट कर दीजिए कि how is it related with the mountain building process and how it is different from other models. जैसे इन्होंने क्या स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ को, हर एक स्टेप्स को एक्सप्लेन किया था कि आखिर में क्या चीज़ होगी। There are basically 4 to 5 phases जिसके बेसिस पे उन्होंने कहा टेक्टोजेनेसिस, लिथिफैक्शन, इन्होंने अलग-अलग जो है टेक्निक बताई थी जिसके बेसिस पे इन्होंने अपनी थ्योरी को एक्सप्लेन किया था। तो आपको करना है इवैल्यूएट, यानी कि आप इन थ्योरीज को लिखने के बाद में अल्टीमेटली अपना एक फाइनल कमेंट बताएंगे कि how this theory is good और what are the points, what are the arguments of Kober जिन पर ये फेल हो गए थे। तो यहाँ पर आपको इवैल्यूएट करना है, चीज़ें सही और गलत दोनों ही बतानी है। इनफैक्ट ये कह सकते हैं कि अल्टीमेटली किस तरीके से आप आर्थर होम की थ्योरी पर आ सकते हैं as part of the conclusive remark, ये आपको दिखाना है। क्लियर? छोटा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट है, ये भी देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है and this is the most and most frustrating topic of this geography. Examine the basis scheme of climatic classification proposed by Trewartha. अब देखिए तीन थ्योरी हैं, एक है जो आपकी कोप्पन की थ्योरी है, एक है जो आपकी थॉर्नवाइट की थ्योरी है और लास्टली आपकी ट्रिवार्था की थ्योरी है। इन थ्योरी को देखिए रट्टा ही मारना होता है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, no other option except mugging up the facts. और वही चीज़ें रट्टा मार करके आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ पर लिख देना है। स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, स्ट्रक्चर आपको बता दिया जाएगा। देखिए इंट्रोडक्शन में आपको simple and simple importance of climate change आप दिखाएंगे, this is importance of climate change. इस इंपॉर्टेंस के बाद अल्टीमेटली आप बता देंगे बॉडी में जब आप प्रवेश करेंगे तो प्रवेश करने पे क्या है कि आपको एक कंटिन्यूटी चाहिए होती है, तो आप बता देंगे there are basically, uh, certain classification, certain geographers who have classified the climate based on different different parameters. जैसे कि हमारे एक साहब आते हैं जिनका नाम कोप्पेन है, एक साहब है जिनका नाम थॉर्नवाइट है और एक साहब है जिनका नाम ट्रिवार्था है। So that is the thing. अब अल्टीमेटली आप आ जाएंगे ट्रिवार्था के क्लासिफिकेशन पे, हेडिंग डालिए, पॉइंट, पॉइंट, पॉइंट बाय पॉइंट जो है चीज़ों को एक्सप्लेन कर दीजिए। This is the answer for this question, straight forward and simple question, लेकिन टफ टॉपिक। चलिए खैर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, discuss the objective and principle of environmental education. तो एक हमारा जो कीवर्ड मिल गया वो मिल गया इन्वायरमेंटल एजुकेशन। इसके आपको ऑब्जेक्टिव बतानी है और आपको इसका प्रिंसिपल बताना है।
दूसरा जो पार्ट है, describe the basic concern of formal and non formal या informal environmental education in India. तो सेकेंड पार्ट जो है वो कहीं ना कहीं फर्स्ट पार्ट से ही डिराइव होगा। अब यहाँ पर देखिए इन्वायरमेंटल एजुकेशन, पहले आपको बताना है कि एक इंट्रोडक्शन पार्ट में कि ये क्या होता है। तो सबसे पहले आप इसको डिफाइन कर दीजिए इन्वायरमेंटल एजुकेशन को। न समझ में आए तो सिंपली आपको इन्वायरमेंटल के क्या चीज़ें हो सकती हैं, एंड अगर आपको कभी मान लीजिए टीचर बना दिया जाए तो आप इन्वायरमेंट के, इन्वायरमेंट को लेकर के क्या कुछ एजुकेट करना चाहेंगे, लोगों को क्या बताना चाहेंगे, बस वही बन जाता है इन्वायरमेंटल एजुकेशन। सिंपल टर्म में बात करें कि इन्वायरमेंट सेंसिटिव बनाना, इन्वायरमेंट सेंसिटिविटी को लोगों तक पहुंचाना ही इन्वायरमेंटल एजुकेशन कहलाता है। As simple as that. Objective में अगर आप पढ़े रहें तो भी ठीक है, नहीं भी पढ़े रहेंगे तो भी आप बता सकते हैं कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है। जैसे इन्वायरमेंट सेंसिटिव बनाना, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना, इन्वायरमेंट की चीज़ों को समझाना कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए लोगों को अवेयर करना, यही सब ना ऑब्जेक्टिव रहेगा। प्रिंसिपल क्या होगी? प्रिंसिपल अगेन वही सब चीज़ें, जैसे इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना, इन्वायरमेंट कंसर्न बनाना, फिर इसके बाद से, अ, इकोसिस्टम बैलेंस करना, प्रिंसिपल ऑफ गायो को फॉलो कराना। तो ये जो चीज़ होंगी वो अल्टीमेटली इन्वायरमेंट एजुकेशन के प्रिंसिपल्स बन जाएंगी। तो एज सिंपल एज that, इसमें ज़्यादा कुछ खास, अ, कंटेंट भी नहीं है और आप जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड आप आंसर भी लिख सकते हैं। देखिए प्योरली ब्रेन स्टॉर्मिंग क्वेश्चन है और ये आप ब्रेन स्टॉर्मिंग करके आंसर ले आ सकते हैं। तो जितने भी कंसेप्ट्स आप लोग इन्वायरमेंट में पढ़े हैं बस उसी को एजुकेट करा दीजिए, काम खत्म हो गया। अब यहाँ पर देखिए इन सब चीज़ों के बाद यहाँ पहले पहले डिफाइन कर लेंगे, फिर ऑब्जेक्टिव के बारे में बता देंगे, फिर प्रिंसिपल्स के बारे में आप बता देंगे। अब आप बताएंगे कि देखिए इन्वायरमेंटल एजुकेशन के बेसिकली दो तरीके होते हैं। एक तरीका होता है जो होता है फॉर्मल। फॉर्मल का मतलब होता है जहाँ पर करिकुलम में आ जाता है, जैसे आज की डेट में करिकुलम में आ चुका है हमारा इन्वायरमेंटल। तो यहाँ पर क्या है, स्कूल एजुकेशन या फिर कॉलेज एजुकेशन या फिर इस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट, मतलब कि आगे फॉरेन मतलब कि बाहर हायर स्टडीज़ भी इस पर की जाती है। दूसरा होता है जहाँ पर इनफॉर्मल होती है। इनफॉर्मल का मतलब होता है कल्चरल एस्पेक्ट। कल्चरल एस्पेक्ट जैसे क्या होता है कि जो ट्राइबल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन करते हैं, and even they teach their children also to protect their environment. So that is the informal way, जहां पर कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं दी जा रही है लेकिन बताया जा रहा है कि आखिर में क्या एक तरीका हो सकता है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का, और वही तरीका ही अल्टीमेटली इनफॉर्मल तरीका बन जाता है। सो ये भी एक सिंपल चीज़ है। इनफैक्ट देखिए पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आपको मिलेंगे जो वहीं पर आपको ब्रेन स्टॉर्म करना होगा, वहीं पर आपको चीज़ें सीखनी होंगी, लेकिन ये सारे टर्म ऑलरेडी आप लोग पहले से ही जानते होंगे। अब जैसे ट्राइबल्स के बारे में you already know about it कि what is the cultural aspect of the tribals, what are the other geographical aspects of the tribals, तो इन सब चीज़ों के बारे में आप जानते हैं। बस क्या है कि इंटीग्रेट करना है क्वेश्चन में, अपने फैक्ट से, अपनी नॉलेज से, अपनी थ्योरी से इनरिचमेंट करते जानी है। क्लियर हो गया? सो ये सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ खास यहाँ पर भी नहीं है। और आगे अगर बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है थर्ड का ए। यहाँ पर भी देखिए काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। So question is explain the origin, progress and retreat of Indian monsoon and discuss its impact on Indian economy. अब देखिए Paper1 का क्वेश्चन है। अब Paper1 में आप ये कंफ्यूज मत होइएगा कि हम लोग इंडिया को लेकर के चलेंगे, इंडिया को ही पूछा गया है तो इंडिया को ही लिखना है। डजेंट मैटर Paper1 का क्वेश्चन है या Paper2 का, आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है वही लिखना है। तो यहाँ पर आप सिंपल स्ट्रक्चर आपकी ये हो जाएगी। इंट्रोडक्शन में आप बता देंगे एक सिस्टम ऑफ मानसून, या फिर आप बता देंगे कि किस तरीके से प्रेशर बेल्ट वगैरह क्या होती है, प्रेशर बेल्ट एंड विंड का फ्लो कैसे होता है, और उसके बाद से I T C Z के बारे में फिर आप एक डायग्राम आप बना देंगे। वो डायग्राम आपका दो होगा, एक डायग्राम होगा कुछ इस तरीके से जहां पर आप दिखाएंगे इक्वेटर और फिर अल्टीमेटली I T C Z को ऐसे आप दिखा देंगे, और दूसरा होगा जो वर्ल्ड मैप का होगा, और इस वर्ल्ड मैप में आप इस जो, अ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वहां तक चीज़ों को लेकर के जाएंगे और अल्टीमेटली इंडिया के बीचों बीच से दिखा देंगे कि I T C Z move कर रहा है, और फिर अल्टीमेटली दिखा देंगे किस तरीके से ये जो विंड्स हैं वो कोरियोलिस के कारण से अंदर की ओर में मूव कर जाती हैं और अल्टीमेटली मानसून बनाती हैं। तो ये आपने बता दिया। फिर आप बता देंगे इसके ओरिजिन के बारे में, ओरिजिन हेडिंग लिखेंगे और उसके पॉइंट्स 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 डिस्कस कर देंगे। प्रोग्रेस के बारे में इंडिया में जिस तरीके से दो तरीके से डिवाइड हो जाती है उन दोनों के बारे में बता देंगे, पॉइंट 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 डिस्कस कर देंगे, काम खत्म हो गया। अब यहाँ पर ये आपको ध्यान में रखना है कि केवल और केवल यही एक विंड नहीं है, आपको जो बाकी और भी चीज़ें हैं जैसे कि मेडिटेरेनियन से या फिर सोमालिया से जो करंट आती है या फिर जो तिब्बतन रेंज से आती है, तो ये जितनी भी जेट स्ट्रीम एंड जितनी भी बाकी चीज़ें हैं उनके बारे में भी आपको ध्यान रखना है कि वो भी लिखना है। क्लियर? बाकी लास्ट में आपको रिट्रीट जो पूछा गया है वो रिट्रीट लिख देंगे एंड दैट्स ऑल, काम खत्म। और अल्टीमेटली जो फाइनल पार्ट है इम्पैक्ट ऑन इंडियन इकोनॉमी। अब इंडियन इकोनॉमी का मतलब क्या है? ड्रेनेज, पानी की अवेलेबिलिटी, एग्रीकल्चर, ये सब चीज़ें लिखना है। हो गया, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन। एंड मुझे लगता है कि this is again the easiest part of the paper. यहाँ पर आपको ऑलरेडी पता है कि क्या लिखना होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है थर्ड का B, geomorphological changes are largely responsible for environmental hazard in Himalayan region. Question है कि जियोमॉर्फोलॉजिकल चेंजेस, अब आपको ये पता होना चाहिए जियोमॉर्फोलॉजिकल चेंजेस क्या हैं। जियोमॉर्फोलॉजिकल का मतलब ये हो गया कि जो भी लैंड फॉर्म्स हैं उन पर आप कुछ ना कुछ दखलंदाजी कर रहे हैं। अब वो दो तरीके से हो सकती है, एक वो, आ, मतलब कि नेचुरल हो सकती है, वन इज नेचुरल थिंग, और दूसरी होती है जो एंथ्रोपोजेनिक हो सकती है। वोल्केनिक मतलब कि नेचुरल का मतलब हो गया जैसे वोल्केनिक हो गया या फिर अर्थक्वेक हो गया या फिर प्लेट टेक्टोनिक हो गई, ठीक है, ये सब जो चीज़ें, या फिर मैग्मेटिक इरप्शन हो गया, मैग्मेटिक इरप्शन। अब देखिए मैग्मेटिक इरप्शन और वोल्केनो को मैंने अलग-अलग इसलिए लिखा है क्योंकि वोल्केनो इज और not all the type of magmatic eruption are being covered under volcanic eruption, क्योंकि कुछ हॉटस्पॉट जनरेशन ये सब भी जो होता है वो मैग्मेटिक इरप्शन के अंतर्गत आता है, वो वोल्केनो के अंतर्गत नहीं आता है। या फिर वोल्केनो का एक टाइप भी आप बोल सकते हैं, कुछ बुक्स में आपको hotspot is a type of volcano मिल जाएगा। दूसरा है एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स, जहाँ पर जैसे माइनिंग हो गया या फिर रोड कंस्ट्रक्शन वगैरह हो गई या फिर कोई भी एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वगैरह हो गया, अर्बनाइजेशन वगैरह हो गया, ये सब टेक्निक जो है वो एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर के कारण से हो जाती है। इन सारी चीज़ों को आप लोग बोलेंगे कि ये जो चीज़ है उसको बोलते हैं हम लोग जियोमॉर्फिक चेंजेस। तो these are geomorphic changes जहाँ पर स्ट्रक्चरल चेंज की गई है, these are structural changes. Clear. अब कहता है कि रिस्पॉन्सिबल कौन-कौन सी चीज़ें हैं इन्वायरमेंट के लिए। अब आपको ये दिखाना है कि यहाँ पर कि आप कीप इन माइंड कि हम लोग बात कर रहे हैं हिमालयन रीजन की या फिर हिल रीजन। सिंपल आप हिल रीजन को ध्यान में रखिए। अब यहाँ पर क्या है कि आपको बताना है कि कौन-कौन से इन्वायरमेंटल हजार्ड हो रहे हैं। इन्वायरमेंटल हजार्ड में आपकी कई सारी चीज़ें आ जाएंगी, जैसे एक हो गया जो लैंडस्लाइड वाली इन्वायरमेंट हजार्ड है कि भाई इसके कारण से धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, डस्ट हो जाएगा और अल्टीमेटली एयर पॉल्यूट हो जाएगा हमारा, नॉइस पॉल्यूट हो जाएगा हमारा, तो नॉइस पॉल्यूशन वगैरह भी हो गया। दूसरा जो यहाँ पर ह्यूमन हैबिटेशन है या फिर जो फ्लोरा एंड फौना है वो भी डिस्टर्ब हो जाएंगे। फ्लोरा एंड फौना, फॉरेस्ट का काफ़ी अच्छा सोर्स है तो फॉरेस्ट भी डिस्टर्ब हो जाएगा, तो एक तरीके से इन्वायरमेंटल हजार्ड ही है। क्लियर हो गया। बाकी इसके अलावा आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो भी फर्टाइल सॉइल होगी या जो भी यहाँ की लैंड होगी वो भी जो होता है वो डिग्रेड हो जाएगी बिकॉज ऑफ दिस एक्टिविटी. तो ये भी आप चीज़ों को बता सकते हैं। क्लियर हो गया। तो ये सारे यहाँ पर इन्वायरमेंटल हजार्ड हो गए। अब क्या करना है आपको, केवल और केवल लिंक करना है इन फैक्टर्स को एक रिस्पॉन्सिबल बनाते हुए अल्टीमेटली कनेक्ट कर देना है इन हजार्ड के साथ में।
सिंपल, कोई दिक्कत नहीं है। Geography कहाँ पे है? Geography यहाँ पर है। इन्वायरमेंट कहाँ पे है? इन्वायरमेंट यहाँ पर है। आंसर आपका कंप्लीट हो गया। सो ये आपको कमेंट करना है और कुछ रेलेवेंट एग्जाम्पल्स के थ्रू। तो रेलेवेंट एग्जाम्पल में आप सिंपल लिख सकते हैं, जितनी भी Himalayan road, Himalayan passes, tunnels, जितने बहुत सारे कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी किए जा चुके हैं हिमाचल, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में। अब यहाँ पर जब इश्यूज, मतलब कि आप जब हजार्ड को दिखाएंगे तो वहाँ पर आप ये बता देंगे कि जो भी बायोडाइवर्सिटी यहाँ की है वो लॉस हो रही है, ख़त्म हो रही है, और इसी कारण से ये बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट का केंद्र भी, सेंटर भी बना हुआ है। This is the number one. Second thing, अगर कुछ आपको फ्लोरा फौना के बारे में पता हो, जैसे हैंगूल, कश्मीर स्टैग या फिर रेड पांडा और स्क्वेरल, फ्लाइंग स्क्वेरल, ये सब जो है वो इस हिमालयन रीजन में पाई जाती है। इनफैक्ट जो हिमालयन एक तरीके से कैट फैमिली का टाइगर भी होता है, वो भी जो होता है वो एक तरीके से एक्सटिंक्ट होते जा रहा है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो गया है। सो ये एक अपने आप में एग्जाम्पल है, ये जस्टिफाइड एग्जाम्पल्स है जो ये दिखा रही हैं कि there are geomorphic process, geomorphological changes which are actually responsible for environmental hazard. तो इस तरीके से अगर आप लिखेंगे आंसर तो फिर एक इफेक्टिव और जस्टिफाइड आंसर होगा and you will get obviously marks in on that. Next question आता है कि controlling population growth is the suitable solution to environmental problem. अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है पॉपुलेशन geography का, और उस पॉपुलेशन geography को कनेक्ट किया गया है एनवायरमेंटल geography के साथ में। अगेन वही जो पुराना स्टेटमेंट था, मतलब पुराना तरीका था क्वेश्चन पूछने का, वही पूछा गया है कि अपने व्यूज़ बताइए, अपने कमेंट्स बताइए और एग्जाम्पल मतलब कि अपनी जस्टिफिकेशन दीजिए। अब जैसे देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, controlling population growth is the solution for environmental problem, यानी कि population is a problem for environment, population as problem for environment. सबसे पहले आपको इस स्टेटमेंट को ध्यान में रखना है और इसे एक्सप्लेन करना है। आप इसे एक्सप्लेन करने में क्या-क्या बताएंगे, थ्योरीज मैं बता दे रहा हूँ कौन-कौन सी आप लिखेंगे। जैसे सबसे पहले आप माल्थस की थ्योरी लिख देंगे। माल्थस की थ्योरी ही जस्टिफिकेशन है इस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं इस थ्योरी में ये जो ग्राफ बनता है कि one side it is going in parabolic stage, जो कि ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन हो गया, other side it is going straight line, जो कि एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन हो गया, y is equals to m x plus c. ठीक है, तो यहाँ पर ये एक इस तरीके से चला जाएगा, यहाँ पर जीपी के साइड में चला जाएगा और ये बता देंगे कि रिसोर्स पर इस पर एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ रही है और ये एक्स्ट्रा प्रेशर जो होती है कैसे आप पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल करा सकते हैं। कभी भी रिसोर्स पर अगर एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ेगा तो no doubt it is going to impact the environment, तो इन्वायरमेंट को इंपैक्ट करेगा ही करेगा। थोड़ी सी यहाँ पर जो आप होशियारी दिखा सकते हैं वो होशियारी दिखा सकते हैं पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography को लिख करके। अब इस पर्सपेक्टिव के पॉइंट को भी यहाँ पर आप दिखा सकते हैं कि जो रिसोर्स होते हैं they are limited and कई सारे हमारे कंट्रीब्यूटर्स हैं, जैसे कि एलन सेम्पल हो गई या फिर हमारे हंटिंगटन हो गए, इन लोगों ने बताया हुआ है कि ह्यूमन जो होता है वो अपने रिसोर्स को किस तरीके से एक्सप्लॉयट करता है और उस एक्सप्लॉयटेशन के कारण से अल्टीमेटली इन्वायरमेंटल डैमेजेस होते हैं। तो ये आप एक्स्ट्रा पॉइंट लिख सकते हैं, एक्स्ट्रा डायमेंशन हो जाएगी इस चीज़ के लिए। बाकी अल्टीमेटली कंट्रोल करना is the only solution and this is what Malthus is saying and this is what other geographers are saying, और यही चीज़ अल्टीमेटली आपकी आंसर बन जाएगी। कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन जो पूछता है उस क्वेश्चन को डायरेक्टली ना प्रोसीड करके आपको एक दूसरा क्वेश्चन दिमाग में फ्रेम करना होता है और उसके बेसिस पर आप आंसर लिखते हैं। और यही होता है जब आप एक्सप्रेस your views या कमेंट्स इस तरीके के क्वेश्चन आपसे जब पूछे जाते हैं। देखिए, अगर कंट्रोलिंग पॉपुलेशन ग्रोथ एक फ्रेम अगर आंसर बना करके चला जाता तो ये काफ़ी मुश्किल हो जाती चीज़ों को एक्सप्लेन कर पाना और जस्टिफाई कर पाना। लेकिन वही जैसे ही हम लोगों ने इसकी एक सिनोनिमस क्वेश्चन बना लिया, इसी के अकॉर्डिंग दूसरा क्वेश्चन बनाया कि population as problem for environment, तो काफ़ी ईजी हो गया इस क्वेश्चन को लिख पाना। And that is what upsc is trying students and aspirants to approach. इस तरीके से वो चाहते हैं कि वो अप्रोच कर पाए। अब हम लोग आ जाते हैं फोर्थ पार्ट पे, मतलब फोर्थ क्वेश्चन पे, and this is the last question series for today's section discussion. Part 1 कहता है कि describe the potential marine energy resource with reference to their benefit, harvestability and environmental impact. Again देखिए यहाँ पर काफ़ी अच्छा फ्रेमिंग किया गया है। आपसे बोला गया है एनर्जी को, जो एनर्जी रिसोर्स वाला चैप्टर है, इसको कनेक्ट किया गया है इन्वायरमेंट के साथ में, तो this is somehow connected with environment. अब देखिए जैसे ही मैंने एक ये फ्लो चार्ट, एक ये कह लीजिए क्वेश्चन की रिलेशन मैंने कीवर्ड जैसे ही समझा, वैसे ही मेरे दिमाग में ये आ गया कि energy is somehow damaging environment, और यही चीज़ आपको दिमाग में रखना है। एनर्जी कैन बी, एनर्जी जो होती है वो इन्वायरमेंट के लिए फ्रेंडली भी हो सकती है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी हो सकती है और इन्वायरमेंट एक्सप्लॉइटिंग भी हो सकती है। दोनों ही पॉइंट हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और निगेटिव भी हो सकता है। इसी पॉइंट को आपको ध्यान में रखते हुए इंट्रोडक्शन लिखना होगा कि energy, energy is the way for environment and energy can be a way to, um, spoil environment. तो दोनों ही तरीके से एक बना करके लिख सकते हैं चीज़ों को। अब आप यहाँ पर ये हो गया आपका इंट्रोडक्टरी पार्ट, इंट्रोडक्शन आपको बता दिया गया है। जब बॉडी में आएँगे तो बॉडी में आने के बाद में आप बताएँगे what kind of energy is there, energy के टाइप बताएँगे। अब वही जो कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल वाली चीज़ें होती हैं, रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल वाली चीज़ें होती हैं, वो बताएँगे। इन्वायरमेंट के साथ में उनका एक रिलेशन दिखाएँगे कि whether it is, uh, benefiting to environment और इट इज डैमेजिंग इन्वायरमेंट। तो आपने ये एक फ्लो चार्ट के बेसिस पर दिखा दिया कि क्या तरीका होता है और कैसे हमें करना है। अब आ जाएंगे आप मेन क्वेश्चन में। मेन क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट बोलता है कि बेनिफिट्स दिखाना है कि कैसे मरीन एनर्जी, हालांकि अभी तक एनर्जी हम लोगों ने पूरी एनर्जी लेकर के रखी है, अब एनर्जी में आ जाएंगे मरीन एनर्जी पर। मरीन थोड़ा सा यहाँ पर मैं कहूँगा कि मरीन एनर्जी को आप एक्सप्लेन कर दीजिएगा अर्लियर पार्ट में ही, शुरुआत में ही एक एक्सप्लेन कर दीजिएगा, ठीक है। अब marine energy as benefit to environment एक आप टाइटल लिखेंगे और यहाँ पर आप पॉइंट डिस्कस करना शुरू कर देंगे। जैसे सबसे पहले कि there are tidal forces which are actually damaging the environment and, uh, because of this we can generate new format of energy, ठीक है। दूसरी चीज़ मरीन में ही आप ये ले सकते हैं कि there are geothermal ways through which we can generate energy. तो ये सब तरीके आप बता सकते हैं। और यहाँ पर आप ये दिखा सकते हैं these are actually, अगर हम लोग इसे एनर्जी नहीं कन्वर्ट करते हैं तो they are, um, damaging nature of, uh, for environment. तो ये पॉइंट आप बना सकते हैं। चार पॉइंट टोटल बनाइएगा, that's all for this question. फिर आप बता दीजिए हार्वेस्टेबिलिटी, कैसे हम हार्वेस्ट करेंगे। जैसे एक वेव्स के लिए हम वेव एनर्जी, टाइडल के लिए टाइडल एनर्जी, हीट के लिए, अ, जियोथर्मल एनर्जी, पोटेंशियल मतलब कि वाटर पोटेंशियल बना लिया जाएगा तो उसके कारण से हम एच ई पीज वगैरह बना सकते हैं, विंड एनर्जी लगा सकते हैं। सो ये सब चीज़ें आप ले आ सकते हैं हार्वेस्टेबिलिटी में। और बाकी इसके इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट में दिखा देंगे कि देखिए इसका पॉजिटिव भी है, निगेटिव भी है। पॉजिटिव के आप चार पॉइंट लिख दीजिएगा क्या क्या पॉइंट्स हैं, निगेटिव के भी आप चार पॉइंट लिख दीजिएगा कि क्या क्या पॉइंट है। जैसे नॉइज़ वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाता है, मरीन में कोई भी डेवलपमेंट करेंगे ultimately it is going to damage the ecological, uh, part of that region, flora and fauna को नुकसान हो सकता है। मतलब इस तरीके से आप सिंपल पॉइंट बना सकते हैं। कंटेंट बताने की जरूरत नहीं, कंटेंट ऑलरेडी आप जान रहे हैं। और बाकी स्ट्रक्चर में ये स्ट्रक्चर आप फॉलो कर सकते हैं। That is the way, uh, to write this question. बाकी देखिए अगर किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको कोई डाउट होता हो या फिर कंटेंट ना समझ में आए, then obviously you can again, uh, email us और comment so that we can take your concern in the next, uh, question discussion, ठीक है। Second last of the question for today ये है हमारा explain the ecosystem approach to environmental management and highlight its advantage and disadvantage. Again देखिए बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, कोई भी कॉम्प्लेक्सिटी या कोई भी इधर उधर नहीं किया गया है। देखिए यहाँ पर है इकोसिस्टम अप्रोच, यानी इकोसिस्टम के बारे में आपको पता होना चाहिए कि इकोसिस्टम की डेफिनेशन क्या है। तो डेफिनेशन अगर आप जान रहे होंगे तो you will get to know about what exactly is the meaning of this ecosystem approach. इसको कनेक्ट करना है आपको इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट से, यानी कि कुछ ना कुछ जो है इन्वायरमेंट को डैमेज हो रहा होगा जिसके कारण से इन्वायरमेंट को मैनेज करना पड़ेगा। तो इन्वायरमेंटल डैमेज आप दिमाग में बना करके चलिए कि ये कोई चीज़ है। अब इकोसिस्टम को आपको इन्वायरमेंट डैमेज से बचाना है, यानी ecosystem approach is a solution for environmental damage. तो ये क्वेश्चन का आपका बन गया तरीका।
अब आपको दिखाना है कि इस इकोसिस्टम से क्या-क्या एडवांटेज है और क्या-क्या डिसएडवांटेज है। तो यही पूरा का पूरा क्वेश्चन है। This is advantage and this is disadvantage, ठीक है, ये आपका पूरा पोर्शन हो गया। सबसे पहले क्या स्ट्रक्चर होगा, स्ट्रक्चर आप सिंपल बता देंगे। सबसे पहले आप बता देंगे, मतलब डिफाइन कर देंगे इकोसिस्टम को कि इकोसिस्टम क्या होता है। फिर आप बता देंगे कि कैसे ये इकोसिस्टम इन्वायरमेंट डैमेज को बचाता है। तो सॉल्यूशन फॉर इन्वायरमेंटल डैमेज, ये आप लिख देंगे इन्वायरमेंटल डैमेज। फिर आप ये बता देंगे although the ecosystem approach is beneficial for ecosystem, मतलब कि this environmental management and, uh, following are the advantages. तो अब आप आ जाइए एडवांटेजेस के बारे में लिख दीजिए कि क्या क्या एडवांटेजेस हैं। मल्टीपल एडवांटेज है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप ये बताइए although there are multiple advantages but it is directly और इनडायरेक्टली ऑल्सो डिसएडवांटेजिंग, या फिर it is, um, exploiting और it is spoiling the environment again and it is creating new problem for the environment. So अब डिसएडवांटेज की बारी आ गई, तो आप डिसएडवांटेज दिखा देंगे कि क्या-क्या डिसएडवांटेज है हमारे इस इकोसिस्टम अप्रोच के कारण से। यहाँ पर आप सिंपल दिखा देंगे कि देखिए इकोसिस्टम is a system, और अगर ब्रॉडली देखेंगे तो ग्लोबल लेवल पे आ जाएगा, और अगर इंडिविजुअली आते हैं तो all the ecosystems are somewhere connected and, um, किसी एक में भी अगर हम लोग कोई भी एक्शन लेते हैं तो फिर ultimately it is going to damage the another part of the ecosystem and in, uh, cumulation if we observe this, this is going to damage the environment. तो ये हो गया पहली चीज़। दूसरी चीज़, इको, इकोटोन को लेकर के आप देख सकते हैं कि इकोटोन is the area जहां पर दो या दो से अधिक इकोसिस्टम मिल रहे होते हैं। अगर किसी एक में हम चेंजेस करेंगे ultimately it is going to make changes in the ecotone and that is again damaging the environment. तो ये भी एक पार्ट आप इस तरीके से बना करके लिख सकते हैं। एक आइडिया लग गया होगा आपको कि कैसे हमें इस क्वेश्चन को अप्रोच करना है। So this is again straight forward question. थोड़ी सी ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी होगी क्योंकि ये, अ, बुकिश क्वेश्चन नहीं है, थोड़ा सा हट करके है। मल्टीपल डिमेंशन पूछे गए हैं तो इजीली you can write. केवल और केवल अगर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड केवल क्वेश्चन का आंसर ही देने लगे केवल, तो भी आपका वर्ड लिमिट क्रॉस कर जाएगा। तो ये ध्यान देने की ज़रूरत है। थोड़ी मोड़ी अगर यहाँ पर प्रिंसिपल्स के बारे में बात करें तो आप इकोसिस्टम के प्रिंसिपल्स के बारे में आप बता दीजिएगा, एनर्जी के ट्रांजिशन पे आप बता सकते हैं, प्रिंसिपल ऑफ गाया के बारे में बता सकते हैं। तो ये सब कुछ प्रिंसिपल्स होंगे जो आप यूज़ कर सकते हैं इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, और इस तरीके से आंसर कंप्लीट हो जाएगा। Now we are moving ahead and this is the last question for today. And, uh, question है कि discuss the causes of degradation of tropical rain forest and suggest remedial measures for their prevention, conservation and development. Question paper को अगर आप, uh, माइन्यूटली ऑब्जर्व करेंगे तो आपको ये देखने को मिलेगा कि इस बार इन्वायरमेंट का बहुत क्वेश्चन है। हर एक टॉपिक को इन्वायरमेंट के साथ में कनेक्ट किया गया है। तो इन्वायरमेंट का कितना इंपॉर्टेंस है आप एक समझ सकते हैं कि क्या चीज़ आगे फॉलो हो सकती है। सो, जब भी कोई टॉपिक आप पढ़िए उसको इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट उसका ज़रूर पढ़ लीजिए।
Not only is this GS this geography optional, GS में भी आपको इस तरीके की चीज़ें मिलेंगी। पॉलिटी के क्वेश्चन में हो सकता है इन्वायरमेंट का पूछ दे, हिस्ट्री के क्वेश्चन में हो सकता है इन्वायरमेंट का पूछ दे, ठीक है। तो इस तरीके से प्रिपेयर रहिएगा, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आते हैं हम लोग वापस से अपने मेन क्वेश्चन पे। स्ट्रक्चरिंग क्या होगी इसकी, सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देखना है। अब यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन को डिसीफर करिए। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में, तो आप ये बता दीजिए कि define this tropical rain forest, और इस ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को डिफाइन करने के बाद में इनका डिस्ट्रीब्यूशन बता दीजिए कि ये का पाए कहाँ जाते हैं, और जब पाए कहाँ जाते हैं ये होगा तो मैप तो अपने आप आ जाएगा। तो ये काम आपको करना ही करना है। अब आ जाइए दूसरे पार्ट में। ऑब्वियसली बॉडी आपकी स्टार्ट हो गई है। अब अब यहाँ पर है कि क्या है कॉजेज, तो इसके रीजंस क्या है डिग्रेडेशन के। तो रीज़न के जितने भी रीजंस हैं, इन्वायरमेंटल रीजन या फिर bio anthropogenic reason, natural reason, जितने रीजन हैं सब आप बता देंगे इस कारण में। इजी पार्ट, कोई दिक्कत नहीं है। इसके सोल्यूशन भी आप बता देंगे साथ ही साथ में कि भाई क्या क्या सोल्यूशन है। अब इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि ब्राज़ील वाला जो फायर हुआ था, ब्राज़ील में जो फायर हुई थी, जो आग लगी थी अमेजन रेन फॉरेस्ट में, उसका मेंशन जरूर करना है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो ये मेंशन करिए। अभी रिसेंट में क्या है कि ऑस्ट्रेलिया में भी एक आग लग गई थी, तो ऑस्ट्रेलियन फायर के बारे में भी आप बता सकते हैं। अब जैसे ब्राज़ील में क्या है कि शुरू में कोई एक्शन नहीं ले रहा था, बाद में एक्शन लिया गया क्योंकि वर्ल्ड का प्रेशर पड़ रहा था। ऑस्ट्रेलिया में क्या है कि तुरंत तुरंत प्रेशर लिया, मतलब तुरंत के तुरंत एक्शन लिया गया था, ऑल्दो वहाँ पर भी कुछ डैमेज हमें देखने को मिल गया। और ऐसा ही फायर हर साल किसी ना किसी रेन फॉरेस्ट में होता ही रहता है। बस आपको थोड़ा सा न्यूज़पेपर की देखनी होती है क्या चीज़ें हैं। अल्टीमेटली आप इस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। कोई अदर पार्ट बच गया? हाँ ठीक है। मेजर्स देखना है आपको, प्रिवेंशन को, कंजर्वेशन को और डेवलपमेंट को। तो तीन पार्ट में इस सोल्यूशन को बताएंगे कि कैसे आप इसे प्रिजर्व कर सकते हैं, कैसे आप बचा सकते हैं। दूसरा आप बताएंगे कि कैसे इसे कंजर्व कर सकते हैं, कैसे आप इसे एक तरीके से रोक सकते हैं। और तीसरा पार्ट कैसे इसे आप डेवलप कर सकते हैं, यानी नए फॉरेस्ट क्रिएट करना है। अगेन देखिए इजी पार्ट है, इसमें ज़्यादा कुछ खास है नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन भी है। और जनरली क्या है कि हर एक मैगजीन्स भी कवर की होती है इस तरीके के क्वेश्चन को। और बाकी अगर आप मैगजीन नहीं भी पढ़े हैं तो भी अगर बुक्स भी पढ़े होंगे तो बुक्स में भी इस सारे कंटेंट को कवर किया जाता है। सो इसको कोशिश करिएगा लिखने की, और अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो obviously you can reach us either through email और you can again comment. We will take your जो भी क्वेश्चंस हैं आपके, we will take it on next discussion. बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट डिस्कशन में। Till then good bye and thank you so much.